जै शीमन नारायन नमस्कार दोस्तों आज मैं आप लोगों को योगिनी एकादशी का शुम महुर्त पूजा विधी महत्व व्रत की विधी पौराडी कथा सब कुछ सुनाऊंगी आईए जानते हैं दोजर चौबिस के जुलाई महिने में योगिनी एकादशी किस दिन पढ़ रही है असाड मा के कृष्ण बख्ष के ग्यारहमी तिथी पर योगिनी एकादशी का वरत किया जाएगा भगवान स्रकृष्ण ने खुद इध्विष्ठिर को योगिनी एकादशी के महत्व की बारे में बताया था ऐसी मान्यता है कि जो इस व्रत को करता है उसे प्रित्वी पर सभी तरह की सुख प्राप्त होते हैं इसके साथी व्यक्ति जन्मरण की बंदन से मुक्ति पाता है योगिनी एकादशी कवरत करने से 88,000 ब्रामणों को भोजन कराने के समान फल की प्राप्ति होती है और रदी को बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है इस साल योगिनी एकादशी एक या दो जुलाई किस दिन है आईए जानते हैं पंचांग की अनुसार असार मा के क्रिश्न पक्ष की एकादशी थी एक जुलाई को सुबह 10 बच कर 26 मिनट पर शुरू होगी और 2 जुलाई को सुबह 8 बच कर 42 मिनट पर समाब्त होगी उद्याती थी कि अनुसार योगिनी एकादशी कवरत 2 जुलाई को ही किया जाएगा योगीनी एकादशी के व्रत का पारण 3 जुलाई 2024 को सुबा पांच बच के 28 मिनट से 7 बच के 10 मिनट के भी किया जाएगा एकादशी के दिन सुबा स्नानादी से निवरित होकर व्रत शुरू करने का संकल्प ले तत पश्चात पूजन के लिए मिठी का कलस अस्थापित करे उस कलस में पानी अच्छत और मुद्रा रखकर उसके उपर एक दिया रखे और उसमें चावल डाले भगवान विश्णों की प्रतिमा स्थापित करे ध्यान रखे कि प्रतिमा पीतल की ही हो प्रतिमा को रोली अथ्वा सिंदूर का टीका लगा कर अच्छत चढ़ाएं उसके बाद कलश के सामने सुध देशी घी का दीप जलाएं अब तुलसी पत्ते और फूल चढ़ाएं फिर फल का प्रसाद चढ़ा कर भगवान विष्णों का विधी विधान से पूजन करें फिर क्रिष्ण एकादशी के दिन दश्मी तिथी को रात्री में एकादशी व्रत करने का संकल्प करना चाहिए अगले दिन सुबस्ना नादि सभी क्रियाओं से निवरेथ होकर भगवान श्री हरी विष्णू तथा लच्मी नरायण जी के स्वरूप का ध्यान करते हुए सुध दिन गरीब असहाय अत्वा भूखे ब्यक्ति को भोजन कराना चाहिए तथा प्यास से ब्याकुल ब्यक्ति को जल पिलाना चाहिए रात्रे में विष्णू मंदिर में दीप दान करते हुए किर्तन अत्वा जागरण करना चाहिए एकादशी के अगले दिन द्वादशी ति दश्मी से लेकर पारण होने तक का समय सतकर्म में बिताना चाहिए तथा ब्रह्म चर्य व्रत का पालन करना चाहिए योगीनी एकादशी से समस्त पाप दूर हो जाते हैं और व्यक्ति परिवारिक सुख पाता है यह व्रत सभी उपद्रों को शांत कर सुखी बनाता है योगीनी एकादशी का व्रत करने से सम्रिधी की प्राप्ती होती है माना जाता है इस व्रत को करने से 88,000 ब्रामडों को भोजन कराने के बराबर पुन्य प्राप्त होता है या व्रत तीनों लोकों में प्रसिद है इस व्रत को विदित रखने से सिध्धी और सफलता मिलती है इस व्रत के प्रभाव से किसी के दिये वे श्राप का निवारण हो जाता है या एकादुशी समस्त आधि ब्याधियों को उनस्ट कर सुन्दर रूप, गुण और यश्ट द इकादुशी व्रत की पावन कथा सुनाने जारी हूं बोलो जय शिमन नाराण मा भारत काल की बात है एक बार धर्म राजिय धिश्टिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा हे त्री लोकी नाथ मैंने जेश्ट मा के सुक्ल पक्ष की निर्जला इकादुशी की कथा सुनी अ तो अब मुझे विस्तार पुर्वक बताएं स्री कृष्ण ने कहा हे पांडो पुत्र आशार मा के कृष्ण पक्ष की एकादुशी का नाम योगिनी एकादुशी है इसके व्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं या व्रत इस लोक में भोग तथा पर लोक में मुक्ति दे हे धर्मराज या एकादुशी तीनों लोकों में प्रसिध है इसके व्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं तुम्हें मैं पुराण में कही गई कथा सुनाता हूं ध्यान पुर्वक स्रवण करो कुबेर नाम का एक राजा अलका पुरी नाम की नगरी में राज्य करता था वह शिव भक्त था उनका हे माली नामक एक यक्ष सेवक था जो पूजा के लिए फूल लाया करता था हे माली की विशालाक्षी नाम की अति सुन्दर इस्त्रे थी एक दिन वा मान सरोवर से पुस्प लेकर आया किन्तु कामा सक्त होने के काड़ पुस्पो को रखकर अपनी इस्त्रे के साथ रमड करने लगा इस भोग विलास में दो पहर हो गई हे माली की राह देखते देखते जब राजा कुबेर को दो पहर हो गई तो उसने क्रोध पुरवक अपने सेवकों को आगया दे कि तुम लोग जाकर पता लगाओ कि हे माली अभी तक पुश्प लेकर क जब सेवकों ने उसका पता लगा लिया तो राजा के पास जाकर बताया है राजन वहे माली अपने सत्रे के साथ रमड कर रहा था इस बात को सुनकर राजा कुबेर ने हे माली को बुलाने की आगया दी डर से कापता हुआ हेममाली राजा की सामने उपस्थित हुआ उसे देखकर कुबेर को अत्यंत क्रोधाया और उसके होट फर्फडाने लगे राजा ने कहा अरे अधम तुने मेरे परम पुझनिय देवो कोई भी देव भगवान शिव जी का अपमान किया है तुझे शाप देता हुँ तु इस्त्री के वियोग में तडपे और मृत्यों लोग में जाकर कोड़ी का जीवन व्यतीत करे कुबेर के शाप सेवा तक शड़ स्वर्ग से प्रिथवी पर आगीरा और कोड़ी हो गया उसकी इस्त्री भी उससे बिछड़ गए मृत्यों लोग में आकर उसने अनेक भयंकर कश्ट भोगे किन्तु शीव की कृपा से उसकी बुद्धी मलीन ना हुई और उसे पुरो जन्म की भी सुध रही अनेक कश्टों को भोगता हुआ जब अपनी पुरो जन्म की कुकर्मों को याद करता हुआ वह हिमाले परवत की तरप चल पड़ा चलते चलते वह मारकंडे रिशी के आश्रम में जा पहुँचा वह रिशी अत्यंत व्रिध तपस्वी थे वह दूसरे प्रह्मा के समान प्रतीत हो रहे थे और उनका वह आश्रम ब्रह्मा की सभा की समान सोभा दे रहा था रिशी को देखकर हेम माली वहां गया और उन्हें प्रडाम करके उनकी चड़नों में गिर पड़ा हेम माली को देखकर मारकंडेर इसी ने कहा तूने कौन से निश्क्रिय कर्म किये हैं जिससे तू कोड़ी हुआ और भयानक कष्ट भोग रहा है महरशी की बात सुनकर हेम माली बोला हेम मुनिश्रिष्ट मैं राजा कुबेर का अनुचर था मेरा नाम हेम माली है मैं प्रति दिन मान सरोवर से फूल लाकर शियो पूजा की समय कुबेर को दिया करता था एक दिन पत्नी सहवास की सुख में फस जाने की कार मुझे समय का ज्यान ही नहीं रहा और दो पहर तक पुष्ट न पहुचा सका तब उन्होंने मुझे शाप दे दिया कि तू अपनी इस्तरी का वियोग और मृत्यों लोग में जाकर कोड़ी बनकर दुख भोग इस कारण में कोड़ी हो गया हूँ तथा पृत्वी पर आकर भयंकर कष्ट भोग रहा हूँ अतक रिपा करकी आप कोई ऐसा उपाय बतलाएं जिससे मेरी मुक्ती हो मारकंडे रिशी ने का हेम माली तुने मुझे सम्मुक सत्य वचन कहये हैं इसलिए मैं तेरे उधार के लिए एक व्रत बताता हूँ यदे तु अशाण मा के क्रिश्न पक्ष की योगीनी नामक एकादशी का विधान पुर्वक व्रत करेगा तो तेरे सभी पापनष्ट हो जाएंगे महर्शी के वचन सुनहे माली अतिप्रसन हुआ और उनके वचनों के अनुसार योगीनी एकादशी का विधान पुर्वक व्रत करने लगा इस व्रत की प्रभाव से अपने पुरानी स्वरूप में आ गया और अपने इस्त्री के साथ सुक पुर्वक रहने लगा भगवान शेक्रिष्न ने कहा हे राजन इस योगीनी एकादशी की कथा कफल 88,000 ब्रामणों को भोजन कराने के बराबर है इसके व्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं और अंत में मुक्ष प्राप्त करके प्राणी स्वर्ग का अधिकारी बनता है बोलो जैशिमन नाराड अगर आपको मेरी याक अथा अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें और कमेंट में जैशिमन नाराड जरूर लिखें